नमस्कार मैं अंजना और आप देख रहे हैं लाइप 24 न्यूज बिहार आईए नजर डालते हैं आज की खास ख़बर पर अमोर प्रखन शेत्र के रंग रहया लाल टोली से बाबु टोला को जाने वाले मुख्यमंदी सड़क में बना उच्चेस्तरी पुल भरशाचार की भीट चड़ गया जहां पुल बने हुए एक वर्स भी नहीं हुआ था जिसका अप्रोच पहले ही बारिस में धोस्त हो गया है जिससे आवागमन काफी प्रभावे थे इस्थानी लोगों ने कई बार पुल की गुर्वत्ता पर सवाल उठाए थे लेकिन इस्थाने अधिकारियों ने कोई धिया नहीं दिया जिसके कारण पुल का एप्रोच एक वर्स के अंदर ही धोस्त हो गया है आवागमन पूरी त भी हाट से पुरत तरह वारा है और यह पूल इतना डेमेज बना था कि देखे जए पूल का कंडिशन आप खुद देख रहे हैं किस अलतमे है करना दिन बना हुआ पूल अभी एक साल से भी कम होड़ा डेमेना में ही यह पूल धवस्त हो गया है देखिए कितना बना इसका जो इंगिनियर था, उसको लेकर के पहले यहां आईए, वो किस तरह से डेमेज पूल बनाया है, उससे यह पूछेंगे, और कैसा मसला डाला है, जो अभी एक साल भी नहीं हुआ, एक साल से कम में ही पूल तूट गया, आप ये खुद अंदजा लगाईए, आप खुद देख जो इंगिनियर दरता है, ये पूल रंगलाया ललकी हार से बालुपुला जो रूट जा रहे ही, वो इपूल है, जो इह साल पहले ही बन चुका है, जो कि यह हुआ है, एक साल के ही अंदर पूल का दिखिए कैसा हाल है, अपरोज सब भुष हो चुका है, इस से आगे भी इसमें जाच होनी चाहिए और शिगरदार पर करवाई होना चाहिए। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और बने रहे लाइब 24 न्यूस बिहार के साथ।